दोस्तों, PUBG banned को लेकर काफी समय से बातें चल रही थी, पर आखिरकार 2 सितंबर को ministry of information and technology ने PUBG के साथ 117 Chinese applications ban कर दिए। तो दोस्तों, 117 applications को बैन करने का कारण जानना चाहते हैं और PUBG का ऑल्टरनेटिव applications जानना चाहते हैं तो वीडियो एंड तक देखना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
You're a superhero.
तो सबसे पहले यह बताता हूं कि PUBG के साथ 117 जो Chinese applications है उनको बैन करने एग्जैक्टली क्या रीजन था। तो दोस्तों, PUBG समेत जो बाकी applications है वह government की radar पर थे। PUBG mobile एक Chinese applications है और इसे बैन करना देश के सिक्योरिटी के नजरिए से जरूरी बन जाता है। PUBG mobile, PUBG mobile lite और ऐसे टोटल 118 applications ban किए गए हैं और आप इनके नाम लिस्ट में भी देख सकते हैं। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि government ने ऐसा कदम उठाया है। इसके पहले जून मंथ में government ने टिकटॉक समेत टोटल उनसठ एप्लीकेशन बैन किए थे। इन पर एलिगेशन लगाया गया था कि यह applications data privacy और देश के सिक्योरिटी के लिए खतरा है। तो दोस्तों, क्या PUBG भी देश के लिए खतरा है? तो दोस्तों, मैं डिटेल्स में बताता हूं कि यह Chinese applications किन कारणों से देश के लिए खतरा है। जो मेजॉरिटी Chinese applications होते हैं वह आपका डेटा एक Chinese सर्वर पर स्टोर करते हैं। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि इस समय इंडिया और चाइना का रिलेशन अच्छा नहीं है, इसी कारण हमारे इंडियन government ने यह स्ट्रॉन्ग स्टेप लिया है और एक प्रिवेंटिव मेजरमेंट लिया है, जिससे आगे आने वाले टाइम में कुछ प्रॉब्लम ना क्रिएट हो जाए जिससे लोगों के साथ हमारे देश को भी खतरा हो और कुछ गलत इंटेंशन ना पास हो पाए यह ऐप्स के थ्रू। और दोस्तों, PUBG को वैसे तो South Korea ने develop किया था और लेकिन इसका मोबाइल वर्जन चाइना के tencent company ने develop किया था, जो PUBG को बैन करने का मेन कारण बन जाता है। आप इसका एक अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू भी निकाल सकते हैं, जैसे कि आपने अभी तक पीसी गेमिंग और कंसोल गेमिंग का एक्सपीरियंस नहीं किया है तो आप इनका एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं और मोबाइल से बाहर निकलकर आप नई चीजें एक्सप्लोर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको PUBG का ही ऑल्टरनेटिव जानना है तो मैं ऐसे तीन applications के नाम बताता हूं जो PUBG का पोटेंशियल ऑल्टरनेटिव बन सकते हैं। और यह तीनों ही गेम made in India है। Made in India game number एक musk gun multiplayer FPS और यह गेम 10 मिलियन से ज्यादा डाउनलोड हो चुका है और उसका रेटिंग भी अच्छा है जो है चार दशमलव दो। Made in India game number दो SCARFALL the royale combat और इसे एक मिलियन से ज्यादा लोगों ने डाउनलोड किया है और इसकी रेटिंग चार दशमलव एक है और इस गेम का ग्राफिक्स और कंट्रोल बहुत ही अच्छे हैं। Made in India game number तीन rogue hesist, यह गेम अभी तक रिलीज नहीं हुआ है और इसे लाइफ लाइक प्राइवेट लिमिटेड ने develop किया है, जो महाराष्ट्र मुंबई का एक न्यू स्टार्टअप है। और इसमें से किस भी applications का प्रमोशन करने के लिए हमें पैसा नहीं मिला है। यह सब बस हम आपको अवेयर करने के लिए बता रहे हैं। और अगर हम इन्हें शेयर नहीं करेंगे तो कैसे बनेगा AatmanirbharBharat. दोस्तों एट the end मैं यही कहना चाहूंगा कि इंडिया के अंदर डेटा प्राइवेसी और सिक्योरिटी के लॉ अच्छे होंगे। इंडिया में साइबर लॉ रिलेटेड जो इशू हैं वे भी सुधर सकते हैं। और दोस्तों ओवरऑल बात करें तो यह government का नेशन के सिक्योरिटी के लिए लिया गया सही निर्णय है, जिसका हम सबको सम्मान करना चाहिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।